Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम शुरू करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रेस्पिरेशन। तो इसमें भी फर्स्ट पार्ट होता है रेट। एक हेल्दी अडल्ट नॉर्मल जो उसका रेस्पिरेटरी रेट होता है, एक अडल्ट जो है और जो कि हेल्दी है तो उसका एक नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट होता है 12 टू 20 ब्रेथ्स पर मिनट, ठीक है। अगर रेट हायर होता है नॉर्मल से तो उसमें क्या होएगा, रैपिड ब्रीदिंग देखने को मिलेगी, और अगर रेट कम होता है तो उसमें बहुत स्लो स्लो ब्रीदिंग जो है हमें देखने को मिलती है। उसके बाद सेकंड आता है डेप्थ। डेप्थ में क्या होता है, रेस्पिरेशन नॉर्मली जो है वो वेरी करती है शैलो टू डीप, ठीक है। अगर डीप है तो हर एक रेस्पिरेशन जो है वो क्या होएगी, सेम होएगी रेस्टिंग और स्लीपिंग दोनों ही टाइम पे, ठीक है। रेस्टिंग या स्लीपिंग भी क्या होएगी, सेम होएगी। और पीरियोडिकली क्या होता है, हर एक पर्सन जो है ऑटोमेटिकली इनहेल्स करता है डीपली और उसके अपने पूरे लंग्स को फिल करता है जितनी ज़्यादा एयर पॉसिबल होती है। और यूजुअली क्या होता है, सब डीप रेस्पिरेशन ही करते हैं, डेप्थ में ही रेस्पिरेशन होती है। उसके बाद आता है रिदम्स। रिदम्स में क्या होता है, नॉर्मल ये इंक्लूड करता है इनहेलेशन, एक्सहेलेशन और उसके बाद पोज। एक्सहेलेशन का जो फेज होता है वो डबल होता है लेंथ में एज कंपेयर टू इनहेलेशन, और जो भी चेंज आता है नॉर्मल रिदम में उसको हम इरेगुलर ब्रीदिंग कहते हैं, और जो इरेगुलरिटीज़ होती हैं रिदम में ब्रीदिंग की, ठीक है। एग्जाम्पल में अगर हम बात करते हैं कुस्मॉल ब्रीदिंग या फिर कॉइनी स्ट्रोक्स जो हैं इसके एग्जाम्पल्स हैं। Assessment की अगर हम बात करते हैं उसके बाद रेस्पिरेशन के, तो जो नर्स हैं वो रेस्पिरेशन रेट को, डेप्थ को, रिदम को जो है वो इंस्पेक्ट करती है, उसको अच्छे से लिसन करके with the use of stethoscope, ठीक है। स्टेथोस्कोप जो हम लगा के देखते हैं बैक पे, तो उससे हम क्या करते हैं, रेस्पिरेशन को चेक करते हैं, असेस करते हैं सारे प्रोसेस को कि उसका रेट कैसा है, डेप्थ कितनी है और रिदम उसकी कैसे चल रही है। साथ ही साथ जो है हम उनको दूसरे जो इफेक्टिवनेस जो होते हैं असेस कर सकते हैं उन यूज़ों को, जैसे कि पल्स ऑक्सीमीटर से हम उसको डिटरमाइन कर सकते हैं कि कितना ऑक्सीजनेशन जो है ब्लड का वो हो रहा है, और मॉनिटरिंग क्या है, आर्टेरियल ब्लड गैस रिजल्ट्स जो हैं वो कैसे आ रहे हैं। एबनॉर्मल कुछ ब्रेथ साउंड्स होती हैं जैसे कि स्ट्राइडर, इसमें क्या होता है, एक स्टिल, एक श्रिल और हार्श साउंड जो है वो होती है जब हम इंस्पायर करते हैं, और ये होती है जो लेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन होती है उसकी वजह से। स्नोरिंग हम देखने को मिलती है, स्नोरस रेस्पिरेशन होती है, इसमें क्या होता है पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शन होती है अपर एयरवे में। उसके बाद वीज जो साउंड है, वीजिंग साउंड जो हम कहते हैं वो देखने को मिलती है। हाई पिच विस्लिंग होती है, इसमें साउंड अकर होती है जब हम एक्सपायर करते हैं, और समटाइम जब हम इसको इंस्पायर करते हैं एयर को, एयर जो है वो क्या जाती है, नैरो और पार्शियली ऑब्स्ट्रक्टेड एयरवे जो है हमें देखने को मिलता है। बबलिंग साउंड आती है, गार्गलिंग साउंड जो है इसमें हमें देखने को मिलती है जब भी एयर जो है वो पास होती है थ्रू द मॉइस्ट सिक्रेशंस जो भी होती हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में। उसके बाद आता है arterial oxygen saturation. Arterial oxygen saturation जो है वो हम एक डिवाइस के थ्रू जो है उसको मॉनिटर कर सकते हैं, that is pulse oximeter. ये क्या होता है, एक नॉन इन्वेजिव और पेनलेस टेस्ट होता है। इसमें हम जो है ऑक्सीजन सैचुरेशन जो है वो देख सकते हैं, उसकी कितनी वैल्यू है, कितना जो वैल्यू परसेंट जो होती है हीमोग्लोबिन जो है वो बाइंड कर पा रहे हैं, और कितनी जो ऑक्सीजन है वो ऑक्यूपाइड है। तो पल्स ऑक्सीमीटर के दो पार्ट होते हैं, एक होता है two light emitting diodes LED और एक होता है अ फोटो डिटेक्टर। जो टू जो टू लाइट एमिटिंग डायोड्स होता है that is LEDs, इसमें क्या होता है, एक रेड होता है और दूसरी क्या होती है, इंफ्रारेड होती है। ये क्या होता है, ये ट्रांसमिट किए जाते हैं लाइट थ्रू एन एरिया जहाँ पे भी हम इसको अप्लाई करते हैं। यूजुअली ये कुछ इस तरीके का दिखता है और ये हमारे फिंगर नेल्स जो है यहाँ पे ऐसे अप्लाई होता है। उसके बाद सेकेंडली आ जाता है फोटो डिटेक्टर, जो इसका दूसरा पार्ट था। फोटो डिटेक्टर क्या होता है, ये एलईडी से बिल्कुल अपोजिट होता है, ये दूसरे साइड पे होता है फिंगर के जहाँ हमने लगाया होता है। फोटो डिटेक्टर जो है मेजर करता है कि कितने अमाउंट ऑफ रेड या फिर जो इंफ्रारेड लाइट है वो एब्जॉर्ब हुई है और ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड जो हीमोग्लोबिन था उसकी वजह से, और कितना जो है एस पी ओ टू ये जो है रिपोर्ट करती है। उसके बाद आता है assessment of oxygen saturation. Pulse oximeter और जो भी प्रोब है वो अटैच किया जाता है फिंगर से, एयर लोब से या टो से। स्मॉल बीम जो है लाइट की वो पास होती है थ्रू the blood और उसके साथ साथ मेजर किया जाता है, जिसकी वजह से हमें जो है रिजल्ट मिल जाता है कि कितना ऑक्सीजन ब्लड जो है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो है, और जो लाइट एब्जॉर्ब होती है इन केस वो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की वजह से ही होती है। कितने टाइप्स के पल्स ऑक्सीमीटर होते हैं, एक होता है forehead sensor pulse oximeter, वो कुछ ऐसा दिखता है। उसके बाद finger tip pulse oximeter, ear sensor pulse oximeter, उसके बाद होता है टेबल टॉप पल्स ऑक्सीमीटर जो ऐसा दिखता है। उसके बाद होता है हैंड हेल्ड पल्स ऑक्सीमीटर, जिसको हम अपने हैंड की वजह से हैंड के ऊपर ऐसे हेल्ड करके उसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जैसे कि हम आप स्क्रीन देख पा रहे हो तो जो स्क्रीन होती है उस पर हमें पल्स ऑक्सीमीटर के पे क्या होएगा, हमें हार्ट रेट और साथ ही साथ हमें जो एस पी ओ टू है यानी कि ऑक्सीजन सेचुरेशन है दोनों मिलते हैं। नॉर्मली ऑक्सीजन सेचुरेशन जो है बिटवीन 95% टू 100% जो है वो होनी चाहिए। इसके बाद आता है टॉपिक ऑल्टरेशंस इन रेस्पिरेशन, क्या क्या ऑल्टरेशंस होते हैं। तो सबसे पहले आता है टैकीपीनिया। जो रेस्पिरेशन रेट है अगर वो 20 ब्रेथ्स पर मिनट से ज़्यादा हो जाता है तो वो टैकीपीनिया होता है। ये मोस्टली कब होता है, जब फीवर हो रखा हो या फिर जो जिसमें क्या होता है हमारे बॉडी के जो मेटाबॉलिक रेट है वो इंक्रीज हुए होते हैं। उसके बाद आता है हाइपर वेंटिलेशन। जो जब जब भी क्या होता है डेप्थ जो होती है या फिर रेट जो है अगर वो दोनों इंक्रीज हो रखे हैं अपनी नॉर्मल जो उनकी वैल्यू होती है उससे, तो उसको हम क्या कहते हैं हाइपर वेंटिलेशन। उसके बाद आता है ब्रेडिपीनिया। जो रेस्पिरेटरी रेट है अगर वो 12 ब्रेथ्स पर मिनट से कम है तो उसको हम ब्रेडिपीनिया कहते हैं। ये बहुत सारी कंडीशंस जैसे कि अगर हमारे हेड में कोई ट्रोमा हो गया या हमारा जो रेस्पिरेटरी सेंटर है उसमें कोई डिप्रेशन हो रहा है तो उन चीज़ों की वजह से क्या है हमें ब्रेडिपीनिया हो सकता है। उसके बाद आता है एपनिया। एपनिया क्या होता है, जो हमारी ब्रीदिंग बीच बीच में एबसेंट हो जाती है, कई बारी हमें अच्छे से सांस नहीं आता, बिल्कुल एबसेंट ही हो जाती है ब्रीदिंग, तो उसको हम एपनिया कहते हैं। अगर एपनिया 4 मिनट से ज़्यादा हो सकता है तो वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर सकता है, यहाँ तक कि वो ब्रेन डेथ भी जो है वो कोज कर सकता है। उसके बाद आता है डिज्निया। डिज्निया क्या होता है, इसमें डिफ़िकल्टी होती है ब्रीदिंग में, अच्छे से हम ब्रीद नहीं कर पाते हैं। मोस्टली पर्सनस इसमें शैलो या फिर फास्ट ब्रीदिंग करते हैं, मतलब बहुत जल्दी जल्दी सांस लेते हैं ताकि अच्छे से उनको पूरी ऑक्सीजन मिल सके। उसके बाद आता है ऑर्थोपीनिया। ऑर्थोपीनिया क्या होता है, ये भी एक टर्म होती है उन लोगों के लिए यूज़ की जाती थी पहले कि जो जिनको डिफ़िकल्टी होती है ब्रीदिंग में, लेकिन वो अगर उनको एक अच्छी अपराइट पोजीशन दे दें, एक उनको अपने एल्बो मतलब अलाउ कर दें उनको अच्छे से बैठ के, जैसे कि फाउलर या सेमी फाउलर, तो उनकी ब्रीदिंग बिल्कुल ठीक हो जाती है। इससे क्या होता है, उनके लंग्स को ज़्यादा स्पेस मिलता है एक्सपेंड होने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा एयर वो इंस्पायर कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है कुस्माउल ब्रीदिंग। इसमें क्या होता है, इसमें ये एक फॉर्म है हाइपर वेंटिलेशन की, जिसमें डीप और साइंग जो रेस्पिरेशन पैटर्न है वो चलता रहता है। और ये क्यों होता है, जो स्टिमुलेशन हो जाता है रेस्पिरेटरी सेंटर का ब्रेन में, उसकी वजह से ये देखने को मिलती है। उसके बाद होता है काइनेस्ट्रोक्स ब्रीदिंग। इसमें क्या होता है, एबनॉर्मल ब्रीदिंग पैटर्न जो है वो देखने को मिलते हैं जब भी हम सोते हैं ड्यूरिंग द स्लीप. ठीक है, नाइट टाइम पे हम कह सकते हैं, स्लीप के टाइम पे ये जो होता है, इसमें पैटर्न जो है वो ग्रेजुअल इंक्रीज हो सकता है, डेप्थ जो है ब्रीदिंग की वो डिक्रीज हो सकती है। और ये फॉलोअप होता है जैसे कि पीरियड ऑफ एपनिया, जब भी एपनिया होता है उसके जस्ट बाद ये देखने को मिलता है। और डिसऑर्डर कंट्रोल सेंटर जो होता है ब्रीदिंग की, उसकी वजह से भी ये देखने को मिल सकता है। उसके बाद होता है एगोनल ब्रीदिंग। इसमें क्या होता है, ये स्लो या फिर शैलो या फिर इरेगुलर रेस्पिरेटरी पैटर्न हम इसको कह सकते हैं। ये क्यों होता है, due to axonic brain injury. जब भी ब्रेन में कोई एक्सोनिक ब्रेन इंजरी हो जाती है, एक्सोनिक इंजरी हो जाती है, तो उसकी वजह से हमें ये ब्रीदिंग देखने को मिलती है। उसके बाद आता है बायोट्स ब्रीदिंग। ये एबनॉर्मल ब्रीदिंग पैटर्न है जो कि जो भी हमारे पोन्स जो हैं डैमेज हो जाते हैं, जब भी हमारे ब्रेन्स में जो पोन्स होते हैं वो जब डैमेज हो जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होएगा, रेगुलर जो डीप रेस्पिरेशन है एपनिया के पीरियड्स के बाद मतलब वो चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो उसको हम कहते हैं बायोट्स ब्रीदिंग।